अगर आप राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती 2019 की परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आप ध्यान से देखना, पूरा ज़रूर देखना। इस वीडियो में बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें हैं जो मैं आपके साथ में शेयर करने वाला हूं, जैसे कि इस परीक्षा में क्या कुछ नया होने वाला है, कोविड 19 के असर से क्या इस परीक्षा में बदलाव आ सकते हैं, कोचिंग सेंटर कब खुलेंगे, कोचिंग सेंटर की ऑनलाइन क्लासें लें कि ना लें, दो महीने के कम समय में अच्छी तैयारी कैसे करें। बहुत सारी बातें हैं जो इस वीडियो में मैं आपके साथ में शेयर करने वाला हूं। आप वीडियो को ध्यान से देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, Today Talk में आप सभी का स्वागत है। राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती 2019 में 5000 पद थे और साढ़े सत्रह लाख लोगों ने आवेदन किया था। अब इसकी परीक्षा तिथि है छः सात आठ नवंबर, लगभग दो महीने का समय आप लोगों के पास में है। इन दो महीनों में आपको जमकर अच्छी प्रिपरेशन करनी है। प्रिपरेशन के लिए आगे मैं आपको कुछ बातें बताऊंगा, आप ज़रूर उन बातों को ध्यान से सुनिए। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि कोविड का असर अगर दो महीने में कम नहीं होता है तो इस परीक्षा में हंड्रेड परसेंट जो एग्ज़ाम सेंटर है वो बढ़ने वाले हैं। साढ़े सत्रह लाख स्टूडेंट बहुत बड़ी संख्या है और साढ़े सत्रह लाख स्टूडेंट्स का एग्ज़ाम करवाना भी एक बहुत बड़ी बात है, तो परीक्षा सेंटर बढ़ने की पूरी पूरी संभावना है। दूसरी बात, कोविड का अगर असर बढ़ता है, अगर कोविड के केस राजस्थान में बढ़ जाते हैं इन दो महीनों में, तो आपकी होम डिस्ट्रिक्ट में ही आपका एग्ज़ाम सेंटर हो सकता है, ये भी एक संभावना है। अगर हम देखें कि अभी तो चलो राजस्थान में कोविड नाइन्टीन के केस उतने ज़्यादा नहीं है, लेकिन इंडिया में बहुत ज़्यादा ये बढ़ रहे हैं, अदर स्टेट में बहुत ज़्यादा केस आ रहे हैं। तो अगर केस आए तो आपका एग्ज़ाम सेंटर आपकी होम डिस्ट्रिक्ट में ही आपको मिल सकता है, इस बात की संभावना है। अब कोचिंग सेंटर खुलने की बात करें तो अभी तक 30 नवंबर तक तो कोचिंग सेंटर, सॉरी 30 सितंबर तक तो कोचिंग सेंटर नहीं खुल सकते हैं, क्योंकि ये तो गाइडलाइन के अंदर बिल्कुल भी नहीं आया हुआ है। 30 सितंबर के बाद में अगर आप देखें तो आपके पास में एक महीने का समय बचता है, तो एक महीने आप कोचिंग जा भी नहीं पाओगे और जाकर एक महीने में तैयारी भी नहीं कर पाओगे। तो ऑनलाइन क्लासें लें कि ना लें, या कोई दूसरा तरीका है प्रिपरेशन करने का, तो मेरी सजेशन ये है कि ऑनलाइन और ऑफलाइन क्लासों में काफ़ी डिफरेंस तो होता है, फिर भी आपके पास में अभी एक ही ऑप्शन है कि आप ऑनलाइन ही ले सकते हैं। तो कोई भी आप अच्छी क्लास का ऑनलाइन कोर्स है वो परचेज कर सकते हैं, ताकि आपका एक टाइम शेड्यूल और रूटीन बने, आपका मन है वो वापस स्टडी में लग जाए, इसलिए आप ऑनलाइन क्लासें ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
और हम अच्छी तैयारी कैसे कर सकते हैं, तो आप इसका जो Syllabus है उसको ध्यान से देखिए। Syllabus को चार भागों में डिवाइड किया हुआ है। सबसे बड़ा जो पार्ट है Syllabus में वो है राजस्थान का इतिहास, कला, संस्कृति, राजनीति। तो आपको राजस्थान जीके को बहुत अच्छे से तैयार करना है क्योंकि 45 क्वेश्चन राजस्थान जीके में से आएंगे। दूसरी बात, इसमें भाग ए जो दे रखा है इसमें विवेचन, तार्किक योग्यता और कंप्यूटर का सामान्य ज्ञान आएगा और 60 क्वेश्चन इस पार्ट में से आएंगे और 30 अंक का ये पार्ट है। बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहेगा इस पार्ट का, तो इसकी प्रिपरेशन आप अच्छे से करके जाएं। महिला और बच्चों के प्रति जो अपराध है और उससे संबंधित जो कानून है, 10 क्वेश्चन इसमें से आएंगे और 5 अंक है, तो इसकी भी प्रिपरेशन करें क्योंकि एग्रीगेट मार्क्स है वो लाना ज़रूरी है। अब सबसे बड़ी बात मैं आपसे कहना चाहूँगा कि जो स्टूडेंट जिस पार्ट में कमांड रखता है उसी को अच्छे से प्रिपेयर करे ताकि अच्छे नंबर बने। ऑल ओवर नंबर अच्छे बनने भी ज़रूरी है क्योंकि मेरिट है उसके आधार पर ही बनने वाली है। तो इस तरह आप Syllabus को अच्छे से समझें और अपने ऊपर उस Syllabus को अप्लाई करके देखें कि आप कौन से पार्ट में बहुत अच्छा कर सकते हैं और उसी के अकॉर्डिंग आप अपनी प्रिपरेशन करें। तो ये था आज का वीडियो। आई होप ये वीडियो आपको समझ में आया है तो लाइक करना, चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करना। अगर मेरे लायक कोई हेल्प है तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और मैं संभव हुआ तो मैं भी इस परीक्षा में आपकी कुछ हेल्प कर पाऊँगा।